हेलो बच्चों नमस्कार। आज 7 जुलाई 2024 को हुए सीटेट के लेवल वन प्राथमिक के पेडागॉजी की आंसर की अब हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। भाई हमने Mannu Rathee यूट्यूब चैनल पे फ्री पे सीटेट आधार बैच चलाया और उससे खूब बच्चों का मैसेजेस आए कि बहुत अच्छा रहा हमारा पेपर। अगर मैं कहूँ पेडागॉजी में सीडीपी ही पूछी गई है और पिछले जो दो आपके ऑफलाइन पेपर रहे हैं उसके मुकाबले ये वाला पेपर भाई आसान था। ठीक है, आप खुद देखेंगे प्रश्न मैं आपके साथ चर्चा कर लेती हूँ। ठीक है, तो हमारा आ, अगर हम देखें क्वेश्चन नंबर इकतीस, सीडीपी की आंसर की मैं ऑलरेडी बना चुकी हूँ, आप वहाँ से देख सकते हैं। ठीक है, इकतीस तो भाई जो है हमारा वो कंटेंट का है। ठीक है, इसके बाद हमारा बत्तीस यहाँ पर ये वाला भी कंटेंट का है। मैं आपके साथ पेडागॉजी की आंसर की ही साझा कर रही हूँ बेटा। ठीक है, अब आ गया हमारा तैंतीस, जो मुख्य उपागम जिसकी सलाह राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 में गणित के शिक्षण अधिगम को लेकर दी गई है। ठीक है, तो भाई वो है आपका रचनावादी उपागम। ठीक है, तो वो आ गया आपका तीन यानी कंस्ट्रक्टिविज्म। चौंतीस आपका कंटेंट, पैंतीस कंटेंट, छत्तीस। अब छत्तीस जो है भाई आपका निम्नलिखित में से किन भारतीय गणितज्ञों को संख्यात्मक विश्लेषण के संस्थापक के रूप में जाना जाता है? भाई रामानुजम और आर्यभट्टा, ये दोनों हैं। वन एंड फोर आ जाएगा इसका आंसर, इसका ऑप्शन नंबर तीन आंसर आ जाएगा। इसके बाद आ गया आपका सैंतीस, ये आपका कंटेंट का क्वेश्चन है। ठीक है, आ, अब आ गया आपका अड़तीस। हमने मैंने बहुत बार आपको समझाया और कहा था कि जब भी डेसिमल का क्वेश्चन आएगा आपको याद रखना है ग्राफ पेपर जरूर होगा। तो डी तो होना चाहिए, तो डी कहाँ पे है? यहाँ पे है और बाकी किसी में है ही नहीं। ठीक है, तो हमारा हम जो है अगर हमें डेसिमल पढ़ाना है तो हम नंबर चार्ट और ग्राफ पेपर की मदद से पढ़ा सकते हैं, तो आंसर आपका वन हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद थर्टी नाइन जो है थर्टी, ये हमारा थर्टी एट हो गया। ठीक है, थर्टी नाइन आपका कंटेंट का है। उसके बाद आ गया आपका फोर्टी। फोर्टी है आपका कक्षा दो के अधिगमकर्ताओं के लिए आधारभूत संक्रियाओं में अभिकलन के लिए कौन सी बात सही है? कि भाई बच्चा इनफॉर्मल स्ट्रेटेजीज यूज़ के सही है, बच्चा अंदाजे लगाए सही है, तो ये दोनों बातें तो सही है। बच्चा कैलकुलेशंस बड़ी बड़ी संख्याओं के साथ करने लग जाए, छोटा दूसरी का बच्चा, ये थोड़ी है। तो ए और बी सही है, आपका ऑप्शन नंबर तीन सही है। तो चालीस हो गया। इसके बाद आ गया आपका इकतालीस, ये आपका कंटेंट का है। ठीक, बयालीस को अगर हम देखें हम्म हमारा ये पूछा है कि क्या रिप्रेजेंट करता है मैथ्स लैब को। भाई मैथ्स लैब का इसका आंसर आपका वन जाएगा कि आपका प्लेस है बच्चा इनफॉर्मल एक्सप्लोरेशन कर सके, मैथमेटिकल थियरम को प्रूफ एक्सपेरिमेंट से नहीं, बात यह है कि वो अंदाजे लगाए, उनको टेस्ट करे, जनरेट करे पैटर्न और उनको ग्रेड करना, ये छोटी बात हो जाती है। तो बयालीस का आंसर आपका वन ए और सी हो जाएगा। इसके बाद तिरालीस, चौवालीस, पैंतालीस जो है भाई वो आपके कंटेंट के क्वेश्चन है। अब आगे आपका छियालीस, भाई ये पामेला ली बिक की एल्प्स अप्रोच मैंने कहा था बहुत इंपॉर्टेंट है, आएगी, वहां से क्वेश्चन आ रहा है। ई से एक्सपीरियंस सबसे पहले आएगा, ठीक है, तो एल्प्स ई एल पी एस, तो आपका B C D A, B C D A आपका ऑप्शन नंबर तीन ठीक हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद आ गया भाई आपका 47, 48, 49, ये आपके जो हैं कंटेंट के क्वेश्चन हैं। इसके बाद आ गया भाई आपका पचासवां प्रश्न, ये भी आपका कंटेंट का है। इसके बाद आ गया आपका इक्यावन, इक्यावन का आंसर जो रहेगा वो चार रहेगा। गणित की क्लास में स्टूडेंट्स में व्यक्तिगत भिन्नता की पहचान के लिए कौन सी आकलन तकनीक उपयुक्त नहीं होगी? साथियों में आकलन कराना, साथ के साथ आकलन कराना फॉर्मेटिव बढ़िया है, पता लगाना कमी का है। भाई आपका समेटिव जो हम एंड में करते हैं, ठीक है, तो ये सही नहीं है, ये थोड़ा नकारात्मक जाएगा, तो 51 का आंसर फोर हो जाएगा। इसके बाद 52, 53, 54 ये तीनों आपके कंटेंट के क्वेश्चन हैं। इसके बाद आ गया पचपन, एक कैची है भाई, एक पेयर ऑफ सीजर्स, उससे आप कौन से एंगल्स बच्चे को सिखा सकते हैं। तो ये जब मैं पांचवी पढ़ा रही थी तो वहाँ पे क्वेश्चन ही आया था ये, तो वर्टिकली ऑपोजिट एंगल्स और कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स जो साथ के साथ होते हैं, ये दोनों को बेस्ट तरीके से आप एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो ए और सी इसका आंसर रह जाएगा, वर्टिकली ऑपोजिट ऐसे वाले और कॉरस्पॉन्डिंग साथ वाले, ठीक है। तो पचपन हो गया भाई आपका। इसके बाद आ गया आपका छप्पन। छप्पन ये है कि भाई निम्नलिखित में से बच्चों के लिए कौन सा अधिगम अनुभव समाज तथा दैनिक जीवन में गणित के योगदान को प्रतिबिंबित करता है, कि मैथ्स का योगदान क्या है। भाई दैनिक जीवन में डेटा को एक साथ करना, व्यवस्थित करना, निरूपण करना और प्रतिपादित करना। रोजगार के भिन्न भिन्न क्षेत्रों के लोगों से मिलना, खोजना नहीं भाई, छोटे ग्रुप में ऐसे खेल खेलना जो मैथ्स कौशल कॉन्सेप्ट पर आधारित हो। भाई फॉर्मल और इनफॉर्मल सब डेली लाइफ से रिलेट करके आ जाएगा, ये भी यहाँ पे खेल आ जाएंगे, भाषा का उपयोग भी यहाँ पे आ जाएगा। तो हमारा आंसर टू ज़्यादा सही है। तो फिफ्टी सिक्स हो गया हमारा। इसके बाद आ गया हमारा फिफ्टी सेवन। फिफ्टी सेवन को अगर हम देखें तो भाई हमारा ये दे रखा है कि हाँ, गणित उन स्तरों में पदानुक्रमित है जो कि तार्किक रूप से व्यवस्थित है। इंटीजर पहले डेवलप होगा फिर आप मल्टीप्लिकेशन सिखाएंगे, नहीं भाई इंटीजर तो हम बाद में सिखाते हैं, नेगेटिव नंबर जो हो गए, ठीक है। आपका मल्टीप्लिकेशन जमा पर आधारित है, सही बात है। नंबर सेंस पहले डेवलप करोगे फिर एडिशन घटा और जमा सिखाओगे, ये भी सही है। तो बी और सी सही है, आपका ऑप्शन नंबर वन सही है। इसके बाद आ गया आपका अट्ठावन।
अट्ठावन का ये है कि भाई हाँ, एक कक्षा में विद्यार्थी प्रतिशत छूट पर आधारित प्रश्नों को हल कर रहे हैं। एक प्रश्न में स्टूडेंट्स को प्रत्येक मोटरसाइकिल पर, पर आठ परसेंट के साथ दो मोटरसाइकिलों में आठ परसेंट का परिकलन करने की आवश्यकता है। और भाई उन्होंने क्या किया, एक ग्रुप ने जो है दोनों को ऐड कर लिया मोटरसाइकिलों को और उनमें क्या करा, सोलह परसेंट की छूट कर दी। नहीं भाई, छूट तो आठ परसेंट की ही रहेगी, ठीक है। तो ये गलत है क्योंकि उन्होंने कुल मूल्य से आठ परसेंट की जगह सोलह परसेंट की छूट कर दी है, कुल मूल्य से आठ परसेंट की ही छूट होनी थी, तो इसलिए ये गलत हो गया, ठीक है। और हमें पता है परसेंटेज इस तरीके से ऐड नहीं हो जाती, आठ और आठ हो गई ए, तो ये ऐसे नहीं होगा, ठीक है। इसके बाद आ गया भाई, ये तो हो गई हमारी मैथ्स की पेडागॉजी। अब आ गई भाई हमारी ईवीएस की पेडागॉजी। पहला क्वेश्चन ये है इकसठ, एक ईवीएस टीचर अपने छात्रों से कल्पना करने, यानी कि they are hypothesising की लगभग क्या हो सकता है, उत्तर देने के लिए कहती है, क्या होता अगर पृथ्वी में सभी पक्षियों को एक साथ मार दिया जाता। तो बच्चे परिकल्पनाएं बनाएंगे, मैडम ये होता, ठीक है। तो an EVS teacher ask question to imagine and answer, what would happen if all the birds were killed at once. तो डाइवर्जेंट बहुत सारे जवाब हो सकते हैं, कन्वर्जेंट। देखिए अब यहाँ पर जो है बोर्ड की तरफ से यहाँ पे ज़रूर फ्री मार्क जाएगा क्योंकि वन और टू दोनों ही हो सकते हैं, बहुत सारे जवाब यहाँ पे आ सकते हैं और परिकल्पना ये होता, ज़्यादा करेक्ट वन है मगर टू भी गलत नहीं है, ज़रूर इस पर फ्री मार्क मिलेगा, ठीक है। इसके बाद आ गया आपका अगला क्वेश्चन सिक्सटी टू, ईवीएस कक्षाओं में मानचित्र पठन गतिविधि छात्रों में कुछ योग्यताएं और कौशलों का विकास करती है। रिलेटिव पोजीशन प्लेस की आती है, डायरेक्शन पता चलती है प्लेस की, सिंबल्स यूज करना आता है, बिल्कुल प्रिसाइसली ड्रॉ करेंगे ये बात नहीं है। तो आपका ए बी सी आ जाएगा, बासठ का आंसर चार आ जाएगा। तिरसठ भाई आपका कंटेंट का क्वेश्चन है, तो हम बढ़ चलते हैं चौसठ पे। ईवीएस पाठ्यचर्या सीखने के सामाजिक रचनावादी परिप्रेक्ष्य में तैयार किया गया, सोशल कॉन्टेक्स्ट को हम ध्यान में रख के करते हैं, वाइगोत्स्की वाली बात सही है। पियाजे के बच्चों के गहन अध्ययन के साथ बच्चों के सीखने के बारे में पियाजे के विचार सामाजिक रचनावादी थे, नहीं पियाजे के नहीं, ये वाइगोत्स्की के थे। तो सिर्फ कथन एक सत्य है परंतु दो जो है वो असत्य है। मैंने इस बार देखा कि पेडागॉजी में सीडी भी बहुत पूछी गई है, तो बहुत अच्छा है, इससे तो बहुत अच्छा स्कोर करेंगे बच्चे क्योंकि वो आसान होती है, ठीक है। अब आ गया हमारा पैंसठवां, एनसीईआरटी की पांचवी क्लास की पाठ्यपुस्तक में झारखंड में रहने वाली सूर्यमणि को एक वास्तविक कहानी है। यह अध्याय आदिवासी जीवन और सूर्यमणि की भूमिका को दर्शाता है। छात्रों के लिए प्रासंगिक अध्याय द्वारा संबोधित सबसे महत्वपूर्ण पहलू का चयन कीजिए। वनवासी समुदाय और उनके पास जंगलों के बीच में घनिष्ठ संबंध ये उसमें दिखाया था। लड़कियों की शिक्षा उनके जीवन को बदल देती है। हाँ, सूर्यमणि कैसे पढ़ी वो सही है, ये दिखाया है उसका स्ट्रगल। जनजातीय आदिवासियों द्वारा उपयोग किए जाने वाले वन उत्पाद ये सही है। अब ऐसा ऑप्शन ये नहीं था कि एबीसीडी सारे हो, तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं रहा तो हमारा, और वैसे भी पूर्वाग्रह इसमें नहीं दिखा रखे थे कोई, तो बी सी डी सही है, आपका आंसर नंबर वन सही है। ठीक है, इसके बाद भाई आपका 66 जो है वो कंटेंट है। 67, हाँ, ईवीएस के पाठ्यपुस्तक में कहानियों और आख्यानों का उपयोग किया गया किया गया है। उद्देश्य है बच्चे को संवेदनशील बनाना, क्योंकि वह कहानी में पात्रों के साथ सहानुभूति रखता है, रिलेट करता है। पाठ्यपुस्तक बच्चों को हमारे समाज के भीतर मौजूद व्यापक मतभेदों के बीच में भी संवेदनशील बनाती है। तो सही बात है, रीजन भी सही है, तो हमारा आंसर जो रहेगा 67 का 4 रहेगा। इसके बाद आ गए हमारे 68 और 69, ये भी पैडागॉजी के हैं। पहले दिन से दसवें दिन के बीच दिन दिन तक बीज किस प्रकार अंकुरण में आते हैं लिखिए। रीता ने अंकुरण का पाठ पढ़ाने से पहले अपने स्टूडेंट्स को यह कार्य दिया। वह अपने छात्रों में कौन सी क्षमता का आकलन करने की कोशिश करे। एक तो भाई वो ऑब्जर्व और रिकॉर्ड करेंगे, तो सी तो पक्का होगा, यहाँ है, यहाँ है और यहाँ है, तो ये कट गया। कुछ कंक्लूजन निकाले इस एक्टिविटी से, तो ये भी सही है, डी भी होगा। प्रिडिक्ट करे कैसे वो बनाया जाएगा, तो हमारा आंसर टू ज़्यादा सही है। ड्रॉ करने को वो नहीं कह रही, रिकॉर्ड करने को कह रही है, ठीक है। और कैसे सीड जर्मिनेट हुए, ठीक है, तो बी सी डी भाई ज़्यादा इन्फर भी नहीं मेरे हिसाब से, तो ए बी सी ज़्यादा सही है, मैं ए बी सी लगा कर आती, ठीक है। इसके बाद आ गया आपका सिक्सटी नाइन। सिक्सटी नाइन जो है भाई आपका पैडागॉजी का ही है, ठीक है। हाँ, एक ईवीएस पढ़ाते समय एक शिक्षक निम्नलिखित विधियों का पालन करता है। सोचो, जोड़ो, साझा करो, पारस्परिक सहपाठी ट्यूशन, जिगसॉ रणनीति, सहपाठी पुनर्निरीक्षण, ये सब पीयर लर्निंग की बातें हैं। तो these are examples of उपदेश की बात नहीं है, एग्जाम्पल से रूल की बात भी नहीं है, ठीक है। और इन सब में भाई आपका पीयर शामिल होता है, तो सहपाठी समूह द्वारा सीखना, ये और स्पेसिफिक दे रखा है, तो हम इसकी तरफ जाएंगे। रचनावादी भी गलत नहीं है, मगर जब हमारे पास विशेष आंसर था तो हम उसको ही लगाएंगे। तो 69 का आपका 4 हो गया। 70 भाई आप 70, 71, 72 ये जो हैं आपके तिहत्तर, ठीक, ये सारे आपके कंटेंट के हैं। अब आगे हमारा 74, निम्नलिखित में से कौन सी रणनीति यात्रा थीम को पढ़ाते समय जांच इंक्वायरी को बढ़ावा देती है? छात्रों से उनके या उनके पड़ोस की यात्रा के अनुभव को बताने के लिए कहना, ठीक है।
डिजिटल रिप्रेजेंटेशन ये कोई बहुत अच्छी नहीं है। पिक्चर्स दिखाना आसपास के, ठीक है, चित्र दिखाने से क्या होगा, उन्हें खोजने के लिए तो कुछ कहा नहीं, ठीक है। चित्र एकत्रित करने के ये भी इतना अच्छा नहीं है, ठीक है। तो चौहत्तर का आंसर आपका एक हो गया। पिचहत्तर, छिहत्तर, सतहत्तर ये सारे जो हैं भाई आपके कंटेंट के क्वेश्चन हैं। अब हम आ जाते हैं अठहत्तर पे। छात्रों में ईवीएस में प्रक्रिया कौशल का आकलन करने के लिए आकलन की उपयुक्त उपकरणों की अधिकतम संख्या का चयन करें। बच्चा ड्राई डायग्राम बनाए, ग्रुप में काम करे, पिक्चर पढ़े, सही है। टीचर डायरी तो टीचर के लिए होती है, क्या क्या करना होता है, तो बी सी डी सही है, आपका ऑप्शन नंबर वन सही है। अठहत्तर हो गया। Seventy nine, eighty, eighty one, eighty two, eighty three, eighty four, भाई ये सारे जो हैं आपके उसके हैं, कंटेंट के हैं। तो अब आ गए हम एटी फाइव पे। एक ईवीएस शिक्षक के रूप में आप चाहते हैं कि आपके विद्यार्थी वयस्कों के आसपास अपनी सुरक्षा के बारे में जागरूक हों ताकि वे अपनी देखभाल कर सकें, उनका सेक्सुअल असॉल्ट ना हो, यौन उत्पीड़न का शिकार ना हो। आपका कौन सा कदम सबसे उपयुक्त होगा? भाई वर्कशॉप्स ऑर्गेनाइज करनी चाहिए, बच्चा सेंसिटाइज हो कि अगर आपके प्राइवेट पार्ट्स को कोई टच करता है दैट इज़ बैड टच, ठीक है। उन्हें अजनबियों से दूर रहना सिखाए, गुड टच बैड टच के बारे में उन्हें छोटे बच्चों को भी हमें बहुत सिखाने की ज़रूरत है और हमें सिखाना चाहिए। छात्राओं के लिए आत्मरक्षा, उन्हें पॉक्सो एक्ट, पॉक्सो एक्ट वो कैसे समझेंगे, और लड़के लड़की दोनों को ही सिखाने की ज़रूरत है। लड़कों के साथ भी कुकर्म के बहुत सारे इंस्टांसेस देखने को मिलते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं है लड़कियों के साथ ही दुष्कर्म हो रहा है, ठीक। इसके बाद आ गया आपका 86। 86 की अगर हम बात करें तो भाई 86 का आंसर जो जाएगा वो हमारा जाएगा थ्री, कि हमारा अनुभवजन्य अनुभव वही हमें डिस्कशन से मिलते हैं, फील्ड ट्रिप से मिलते हैं, और which of the following best reflect experiential strategies, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर आर्ट इंटीग्रेटेड, आर्ट समेकित अधिगम जो बच्चा करता है तो भाई, और डेमोन्स्ट्रेशन थोड़ा जो है वो शिक्षक केंद्रित भी हो सकता है। तो ए सी डी मुझे ऐसा लगता है बोर्ड ज़्यादा इसकी तरफ जाएगा, तो टू लगा कर आइएगा, ठीक। इसके बाद आगे आपका 87, समर अपने छात्रों से अपने परिवार के सदस्यों से सलाह लेने के लिए कहता है कि वे अलग अलग तरीकों से पकाए गए अलग अलग खाद्य पदार्थों के नामों का पता लगाएं, जैसे कि भाप देना, भुनना, उबालना, तलना। सबसे उपयुक्त कारण क्या होगा भाई, यह है कि वो उनसे जाकर पूछेगा तो बातचीत वगैरह होगी, तो सामाजिक अंतरक्रिया इंप्रूव होगी, ठीक है। ग्रुप में कोई काम नहीं कर रहा, हर कोई इंडिविजुअल कर रहा है, और होमवर्क देने के लिए प्रोत्साहित नहीं है, प्रयोग वो घर जाके कुछ बना नहीं रहा है, ठीक है। इसके बाद आ गया आपका क्वेश्चन नंबर 89। 89 का आंसर जो है वो आपका टू है।
ईवीएस प्राइमरी लेवल पर जब हम क्या पढ़ा रहे हैं बेटा, ईवीएस का एकीकृत दृष्टिकोण किस सबसे उपयुक्त कारण क्या है उसे करने का। ईवीएस विषयों में मुद्दों को आकर्षित करता है, जैसे विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, पर्यावरण, तो ये तो पक्का होगा। यहाँ पे ये नहीं है काट दीजिए, यहाँ है, यहाँ पे नहीं है काट दीजिए। समग्र समझ विकसित होती है, सही है। बोझ कम करता है, ये तो छोटी बात है। सुविधाजनक है, आसान है, ये भी नहीं, तो हमारा ए और बी आ गया। नब्बे क्वेश्चन, रोशनी एक ईवीएस शिक्षिका ने सरसों, हरा चना, बंगाल चना और मिर्च के प्रत्येक बीस बीजों में से कितने बीज अंकुरित हुए के लिए एक डेटा चार्ट प्रदर्शित किया। उन्होंने उनसे यह समझाने के लिए कहा कि विभिन्न बीजों की अंकुरण दर में भिन्नता क्यों होती है, यह कौन से कौशल का आंकलन करना चाहती है। रोशनी ने एक डेटा चार्ट दिखाया है कि भाई मस्टर्ड, ग्रीन आम, बंगाल ग्राम और चिली सीड्स को जर्मिनेट करने में कितना टाइम लगता है। ठीक है, वेरिएशन है इसमें, तो बच्चा क्या करेगा, अंदाजे लगाएगा, क्यों है ना, कुछ कंक्लूजन निकालेगा, प्रयोग वो खुद से उगा नहीं रहा है, ठीक है, खोज भी नहीं कर रहा है, तो प्रिडिक्ट करेगा, इसलिए है। तो नब्बे का आंसर आपका वन होना चाहिए। ठीक है, इसके बाद आ गई हमारी आ, आ, क्या होता है बेटा, एक बात जो मैंने आपको पहले भी कही थी कि इन्होंने क्या करते हैं, ये जो हमारा लैंग्वेज वन होती है, ठीक है, चाहे हिंदी हो, इंग्लिश हो, संस्कृत हो, भाई कोई सी भी हो, उसका जो कंटेंट होता है वो तो अलग होता है, मगर पेडागॉजी सेम होती है, वही ट्रांसलेट करके आगे आगे दी जाती है। जैसे मैं आपको अभी दिखाई दूंगी, अभी मैं इंग्लिश प्रथम भाषा के तौर पे उसकी आंसर की करा रही हूँ, सेम क्वेश्चन आपके ट्रांसलेट करके हिंदी प्रथम भाषा के तौर पर है, ठीक है, तो आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे हमारे क्वेश्चन जो है वो एक सौ छह से शुरू होंगे, ठीक। हाँ, डैश एक टाइप ऑफ लर्निंग है, जब बच्चा हायर ऑर्डर मेंटल प्रोसेसेस को यूज़ करता है तो भाई वो कॉन्सेप्ट लर्निंग होती है। एक बच्चा एक paragraph does not write a paragraph on her own, even brainstorming करने के बाद भी वो नहीं लिख पाता, मगर अगर कोई उसे गाइड करता है तो वो कर पाता है। तो वो जो गाइडेंस है वो स्कैफोल्ड पार्ट है जो उसे प्रोवाइड कराई जा रही है वाइगोत्स्की के टर्म्स में। देखा सीडीपी आ रखी है, मैंने कहा था। एक सौ आठ करेक्ट स्टेटमेंट किताब के बारे में क्या है कि भाई ये उद्देश्य मदद करती है अचीव करने में जो कि करिकुलम ने दिए हैं। एक टीचर क्लास फाइव की कहती है कि भाई टेक्स्ट को ढंग से पढ़ो और फिर उससे क्वेश्चन पूछती है संदर्भ से, reference to the context. Scanning यानी लुकिंग फॉर द वर्ड वो नहीं हो रहा, मेन मेन आइडिया निकालना ही नहीं हो रहा, मोटा मोटा पढ़ना भी नहीं हो रहा, इंटेंसिव डिटेल में पढ़ना हो रहा है, तो इंटेंसिव रीडिंग होगा। ये आप एक टीचर हैं, आप अप्रिशिएट करते हैं बच्चे को उसकी ओवरऑल लैंग्वेज यूज़ के लिए। Through some of the words are misspelled by word, फिर भी उसने जो कुछ गलत शब्द भी लिख दिए तो भी, तो आप क्या कर रहे हैं, कम्युनिकेटिव संप्रेक्षात्मक उपागम यूज कर रहे हैं, रचनावादी, होल लैंग्वेज। भाई बच्चा ओवरऑल लैंग्वेज यूज कैसे कर रहा है, पूर्णता कैसे दिख रहा है, तो एक सौ दस का आंसर चार ज़्यादा सही है, ठीक है।
इसके बाद आ गया आपका 111, लैंग्वेज एक्विजिशन ओनली अकर्स, कब भाषा अर्जन कब होता है? बच्चे को प्रैक्टिस देते हैं ट्रांसलेशन में, बच्चे को अपॉर्चुनिटी देते हैं पढ़ने में, आ, भाई हम उसे एक्सपोजर देते हैं भाषा का जब वो सहज रूप से भाषा को अर्जित कर लेता है। एक लैंग्वेज टीचर प्रमोट करे लर्नर्स को फ्री राइटिंग के लिए, यानी मुक्त लेखन के लिए, उससे क्या होगा भाई, बच्चा जो है वो एनकरेज करेगी उसको फ्लुएंटली, यानी वो ढंग से लिख पाएगा और क्रिएटिवली रचनात्मक से लिख पाएगा। ठीक, इसके बाद आ गया आपका 113, dash is a way of estimating और गेसिंग बियॉन्ड द फैक्ट्स, वो एक्स्ट्रापोलेशन कहलाता है। Excluding mother tongue in the classroom, उसका यूज ना करना, वो डायरेक्ट मेथड में होता है। डायग्नोस्टिक टेस्ट का पर्पस ये होता है पता करना कि बच्चे की समझ में कहाँ गैप्स है और फिर उपचारात्मक शिक्षण करना। इसके बाद आ गया आपका, आप एक हिंदी स्पीकिंग टीचर है, आपकी पोस्टिंग जो है भाई वो पंजाब में हो गई है, लोकल लैंग्वेज आपको वहाँ की आती नहीं है, तो भाई आप बच्चे की भाषा को संसाधन के तौर पे यूज़ करेंगे और तभी पढ़ाएंगे क्योंकि आपको मदर टंग का यूज़ तो करना है। लैंग्वेज आर्बिट्रेरी है, इसका मतलब ये आज ही मैंने दिन में भी क्वेश्चन कराया था सुबह सुबह, ठीक है। इसका मतलब है कोई एक इनहेरेंट रिलेशन नहीं है शब्द भाषा के में और उसके मीनिंग में, हमने वो नाम रख दिया, जैसे हमने इसको हम बाल कहने लगे, हाँ अगर हम चाल कहते तो हम इसको चाल से कहने लग जाते हैं ना, कोई रिलेशन नहीं है ऐसा। इसके बाद आ गया आपका 118, डिडक्टिव अप्रोच के अंदर हम क्या करते हैं भाई, हम सीधा नियम देते हैं निगमन विधि में। आ, कौन सी क्लासरूम प्रैक्टिस एक टीचर को मदद करती है ओरल लैंग्वेज बच्चों में बढ़ाना, बढ़ावा देने के लिए? तो भाई बच्चा रोल प्ले में भाग लेगा तो वो ज़्यादा उस करेक्टर के हिसाब से बोलेगा, तो मौखिक अभ्यास तो होगा ही होगा। लोकल कॉम्प्रीहेंशन एक स्किल है रीडिंग की, जहाँ पे हम टेक्स्ट को बहुत डिटेल में इंटेंसली पढ़ते हैं ताकि हम स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन निकाल पाए, तो वो हमारा लोकल कॉम्प्रीहेंशन कहलाता है। ग्लोबल में हम मोटा मोटा जो है अर्थ निकालते हैं, ठीक है। इसके अंदर आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका 106, यह अधिगम एक प्रकार है जिसमें बच्चे को उस स्तरीय मानसिक प्रक्रियाओं जैसे बुद्धि या तर्क करना आदि का उपयोग होता है, तो भाई ये आपका कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग अवधारणा अधिगम है इसका आंसर, ठीक। सेम क्वेश्चन है भैया, बस ट्रांसलेट हो रखे हैं, ठीक है। किसी टॉपिक पर मानस मंथन करने के बाद एक बालिका अपने आप से अनुच्छेद नहीं लिख पा रही है, हालांकि वह वयस्क या सहपाठी के मार्गदर्शन से लिख लेती है, तो भाई इसको हम स्कैफोल्ड मदद कहेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा कथन पाठ्य पुस्तक के बारे में सही है या पाठ्यचर्या में उल्लेखित उद्देश्यों को प्राप्त करने में मदद करती है? वन, आप क्लास पाँच के अध्यापक है, आपके विद्यार्थी को पाठ्य सामग्री अच्छी तरह से पढ़ने के लिए कहा है, उसके बाद आप संदर्भ और प्रसंग को ध्यान में रखते हुए प्रश्नों के उत्तर देने के लिए कहते हैं। इस प्रक्रिया के द्वारा आप विद्यालय आप विद्यार्थियों में किस प्रकार के पठन को प्रोत्साहित करेंगे? गहन पठन को, ठीक है।
एक अध्यापक होने के नाते आप एक बच्चे को उसकी कुल भाषा प्रयोग के लिए प्रशंसा करते हैं, यद्यपि उसने कुछ शब्दों की वर्तनी गलत की है, तो आप किस उपागम का यूज कर रहे हैं? आप समग्र भाषा का। भाषा अर्जन केवल तभी घटित होता है जब बच्चों का भाषा परिवेश यानी उसका एक्सपोजर दिया जाए। एक भाषा अध्यापक को चाहिए कि वे स्टूडेंट्स को स्वतंत्र लेखन यानी फ्री राइटिंग के लिए प्रोत्साहित करें, क्योंकि स्वच्छंद लेखन का शिक्षार्थियों के लिए लाभ है, प्रवाह के साथ और रचनात्मक तरीके से लिखने के लिए प्रोत्साहित करता है। तथ्यों से कहीं आगे जाकर अनुमान लगाने को हम पाठ्य सामग्री का विस्तार यानी एक्स्ट्रापोलेशन कह लेते हैं। कक्षा में मातृभाषा को स्थान न देना, भाई ये हम डायरेक्ट मेथड में नहीं करते, जो फ्रांस और जर्मनी में 1901 में आया। ठीक, इसके बाद आ गया हमारा भाषा अधिगम में निदानात्मक परीक्षण का उद्देश्य क्या है? भाई हम बच्चों की समझ में रह गए अंतरों को जानना और उपचारात्मक कदम उठाना। इसके बाद आ गया आपका 116, आप हिंदी भाषी अध्यापक हैं और आपकी नियुक्ति पंजाब के किसी प्राथमिक विद्यालय में होती है। अब चूंकि आप स्थानीय भाषा नहीं जानते तो आपको क्या करना चाहिए? बच्चों की भाषा को एक संसाधन के रूप में इस्तेमाल करना चाहिए और शिक्षण आरंभ करना चाहिए। ये नहीं कि इंग्लिश में करो, हिंदी सीखने के लिए कहो कि तुम हिंदी सीखो सारे मिलकर, भाई कह दो मेरा ट्रांसफ़र कर दो, ये सब नेगेटिव है। जब हम ये कहते हैं कि भाषा यादृच्छिक है, आर्बिट्री है, तो हम ये कहते हैं कि भाई आ, भाषा आ, के शब्दों और उनके अर्थों के बीच किसी प्रकार का अंतर्निहित संबंध नहीं है। ठीक है, यही 117 का जो है वो आपका 2 है। ठीक, आर्बिट्रेरीनेस, सेम क्वेश्चन अभी इंग्लिश में था ना। 118, व्याकरण पढ़ाने का निगमनात्मक उपागम अनुशंसा करता है कि हमें सबसे पहले क्या प्रस्तुत करने चाहिए बेटा जी? हमें नियम यानी कि rules we have to show. ठीक, निम्नलिखित में से कौन सा कक्षाई अभ्यास स्टूडेंट्स में मौखिक अभ्यास के विकास में मदद करेगा? भाई हम मौखिक अभ्यास करवाएंगे तो भाई हम रोल प्ले में भाग करवा लो, बच्चा बहुत अच्छी तरीके से मौखिक अभ्यास कर लेगा। भाई स्थानीय, इसका आंसर हो गया किसी पाठ्य सामग्री से विशिष्ट सूचना निकालने के उद्देश्य से गहन पूर्वक या गहराई से उस पाठ्य सामग्री के पढ़ने के कौशल को हम स्थानीय यानी लोकल कॉम्प्रिहेंशन कहते हैं। ठीक, इसके बाद भाई आपका 136 से आएगा। ठीक, while preparing a lesson plan on the topic pollution, आप एक लेसन प्लान बना रहे हैं पॉल्यूशन पे, आपका पहला स्टेप स्टेप क्या होगा? इस टॉपिक के बारे गो थ्रू, इसके बारे में बहुत डिटेल में पढ़ेंगे, सेलेक्ट करेंगे टीचिंग एड, फ्रेम करेंगे उद्देश्य, प्रिपेयर करेंगे। देखिए उद्देश्य क्या रहेंगे कि मैं को ये ये पढ़ाना है, तो मेरे हिसाब से इसका आंसर सी होना चाहिए।
One of the important feature of dash is that the learner solve problems collectively, या तो पेयर में करें या ग्रुप में करें। तो भाई ग्रुप या पेयर में जब भी हम करेंगे तो व्यवहारवाद तो है नहीं, होल लैंग्वेज समग्र भी नहीं है, स्ट्रक्चर्स की भी बात नहीं है, तो सी एल टी और लोगों के साथ संप्रेक्षण से सीखेंगे। लिंग्विस्टिक कॉम्पिटेंस, भाषाई दक्षता इनेबल करती है लर्नर्स को, तो भाई स्पीक करें फ्लुएंटली, ग्रामर ना आती हो। देखिए फ्लुएंट दक्षता ये है कि आपको पता है कि कहाँ और कैसे कब क्या चीज़ यूज़ करनी है, तो know how and when to use language appropriately. Primary level पे एक टीचर जनरली मोटिवेट करती है लर्नर्स को कलरिंग और ड्राइंग के लिए, ताकि उनके सूक्ष्म गति कौशल, उनकी फाइन मोटर स्किल्स डेवलप हो। ठीक, वन फोर्टी टू, जब आप पढ़ाने जाते हैं आप देखते हैं कि टेक्स्ट बुक राइम्स और पिक्चर स्टोरी से शुरू होती है, उसके बाद आप अल्फ़ाबेट की तरफ जा रहे हैं, तो ऊपर से नीचे की ओर, तो ये टॉप डाउन अप्रोच है। एक टीचर पूछती है लर्नर्स को कि एक पैराग्राफ लिखो वाटर में, लर्नर स्टार्ट डिस्कशन करने जाते हैं, बट उन्होंने साइंस और सोशल साइंस में पानी के बारे में क्या जाना है और फिर पैराग्राफ के बारे में लिखते हैं। तो भाई हमारा ये क्या है, ये आपका एल ए सी है, लैंग्वेज अक्रॉस द करिकुलम। भाषा जो है समूची पाठ्यचर्या में पसरी हुई होती है और हम उसका यूज़ करते हैं कॉन्सेप्ट सिखाने के लिए विभिन्न विषयों के। द स्टेटमेंट जो डिस्क्राइब करती है knowledge, skills and attitude students को एक्वायर करेंगे end of the particular lesson, तो भाई वो क्या होता है, वो होते हैं लर्निंग आउटकम्स, यानी सीखने के प्रतिफल। आप टेंस पढ़ाना चाहते हो अपनी क्लास में, आप दो पिक्चर्स लाते हो सेम पर्सन की, एक पिक्चर जो पंद्रह साल पहले थी और एक अभी जो ली है। आपने एक बात यूज़ की प्रेजेंट और पास्ट के बारे में, उसके अपीयरेंस के बारे में, तो आप कौन सी, मेरे हिसाब से पेडागॉजिकल ग्रामर लग रहा है मुझे, ठीक है। आप टीचर क्लास में real object, umbrella, raincoat, screwdriver ये सब लाती है, ठीक है, तो ये रियलिया कहलाते हैं। Today Raju is very happy क्योंकि वो स्कूल जा रहा है, उसके घर से कोई भी स्कूल नहीं गया हुआ है, उसके परिवार में कोई पढ़ा लिखा नहीं है, तो राजू क्या है, फर्स्ट जनरेशन लर्नर, पहली बार जा रहा है, पहली जनरेशन, पहली पीढ़ी जो पढ़ने जा रही है। एक सौ अड़तालीस, आप जो है आप पैदा हुए हैं गांव में जहाँ पे हर कोई हिंदी बोलता है, तो आप भी हिंदी अर्जित कर कर आराम से बोलने लगे। फिर आप स्कूल जाने लग गए, वहाँ पे आपने अंग्रेजी, संस्कृत, हिंदी और उर्दू सीखी। अब इंग्लिश आप बहुत अच्छी तरह बोलने लग गए। अब आपकी फर्स्ट भाषा क्या रहेगी, फर्स्ट भाषा, प्रथम भाषा, घर की भाषा, होम लैंग्वेज एल वन, वो हमेशा वही रहेगी, मातृभाषा, तो हिंदी ही रहेगी वो, इसका आंसर वन है। आप एक टीचर हैं, आपने देखा कि लैंग्वेज जो लेसन में है वो बहुत डिफिकल्ट है आपके लर्नर्स के लिए, आपने उसको सिंप्लीफाई किया और सर्टेन चेंजेस किए, तो आपने क्या किया है भाई, एडेप्टेशन किया है अपने बच्चों के according. Children learn a language most effectively जब हम उनको क्या करते हैं, मोटिवेट करते हैं, ठीक है। तो एक अच्छी किताब नहीं, जब उनको हम अभी प्रेरित करेंगे तो वो ज़्यादा बेहतर तरीके से सीख पाएंगे, ठीक।
तो यहाँ पर अगर हम देखें आपका 136, प्रदूषण टॉपिक पर पाठ योजना तैयार करते समय आपका पहला चयन चरण क्या होगा? उद्देश्य बनाना। ठीक, निम्नलिखित में से किसका एक महत्वपूर्ण गुणधर्म है? उसमें शिक्षार्थी जोड़ों या समूह में एक साथ मिलकर समस्या समाधान करते हैं, संप्रेषणात्मक उपागम। ठीक, भाषिक दक्षता शिक्षार्थियों को किसके समर्थ बनाती है? ठीक है, यह जानने की दक्षता कि कैसे और कहाँ भाषा का उचित उपयोग करना है। प्राथमिक स्तर पर एक टीचर स्टूडेंट्स को रंग करने, चित्रकारी करने के लिए प्रोत्साहित करता है तो उससे सूक्ष्म गत्यात्मक कौशल विकसित होते हैं। जब भाषा स्वाभाविक रूप से सीखी जाती है तो उसको हम अर्जन कहते हैं। एक अध्यापिका अपनी क्लास में समूह चर्चा सहपाठियों में अंतर्क्रिया को महत्व देती है, सही वर्तनी और उच्चारण में गलतियों पर बहुत अधिक ध्यान नहीं देती है। ठीक है, तो वो क्या कर रही है? संरचनात्मक उपागम। ठीक है, तो 141 का आपका तीन है, रचनावादी, कंस्ट्रक्टिविज्म पे बल दे रही है। आप बच्चा जो है शुरुआत में शिशु गीत, चित्रकथाएं, पूरे पूरे सेंटेंस देख रहा है, उसके बाद आपकी वर्णमाला आ रही है, तो ये टॉप डाउन अप्रोच है, ऊर्ध्व अधोगामी जो कहलाएगा। इसके बाद आप देख सकते हैं एक अध्यापक ने अपने स्टूडेंट्स पे जल पर एक अनुच्छेद लिखने के लिए कहा। शिक्षार्थियों ने विज्ञान और सामाजिक विज्ञान की कक्षाओं में जो पढ़ा था उसके आधार पर आपस में चर्चा करके लिखा। तो भाई आपका लैंग्वेज अक्रॉस द करिकुलम यानी समूची पाठ्यचर्या में भाषा। वे कथन जो किसी कक्षा विशेष या पाठ्यक्रम कोर्स के अंत में स्टूडेंट्स द्वारा अर्जित ज्ञान, कौशल और प्रवृत्ति का निर्माण करते हैं, तो भाई वो सीखने के प्रतिफल कहलाते हैं। अधिगम प्रतिफल 144 का एक है। ठीक है, मैंने ऊपर 144 का एक ही दिया था ना। ओहो, ये तो सारे ही पलट गए। <laughs> 144 का एक सही है। ठीक, इसके बाद आ गया आपका 145। ठीक है, अपनी क्लास में काल का शिक्षण करते समय आप एक ही व्यक्तित्व के दो चित्र दिखाते हैं, एक चित्र पंद्रह वर्ष का पहले का है और एक चित्र अभी का है। ठीक है, तो आप किसका प्रयोग कर रहे हैं? शिक्षण शास्त्रीय व्याकरण, मुझे ऐसा लग रहा है कि अपना एक आपने पेडागॉजी इन्वेंट किया जिससे आप कर रहे हैं। रियल ऑब्जेक्ट जो आप क्लास में लाते हैं वो वास्तविक वस्तुएं रियलिया कहलाती हैं। आज राजू विद्यालय जा रहा है, वो बहुत खुश है, पहली पीढ़ी है जो कि स्कूल जा रही है, तो भाई इसका आंसर जो रहेगा वो प्रथम पीढ़ी रहेगा। ठीक है, इसके बाद आ गया 148। आपका पालन पोषण एक ऐसे गांव में हुआ जहां सभी लोग हिंदी बोलते थे और आपने यह भाषा स्कूल जाए बिना ही सीख ली। ठीक है, बाद में जब आप स्कूल गए तो आपने अंग्रेजी, संस्कृत, हिंदी और उर्दू और सीखी, अंग्रेजी में प्रभाव भी आ गया। प्रथम भाषा मगर आपकी मातृभाषा हिंदी ही रहेगी। आपने महसूस किया कि पाठ में प्रयुक्त भाषा बच्चों के लिए बहुत कठिन है, तो आपने उसे कुछ सरल बनाया, बच्चों की नीड के अनुसार किया, तो एडेप्टेशन अनुकूलन होगा। बच्चे भाषा प्रभावशाली तरीके से जब सीखते हैं जब उन्हें मोटिवेशन, प्रोत्साहन दिया जाता है।
तो ये थी आंसर की पेडागॉजी की पेपर वन की सात जुलाई 2024 की। अगर आपको हमसे पढ़कर अच्छा लगा और हम बेहतर तरीके से पढ़ाते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट ज़रूर कीजिएगा कैसा रहा पेपर।